हमें करना है कुछ और एक्शन पर, और वो है ऑटो एंसिलरीज। यहाँ पर कोटक की तरफ से एक रिपोर्ट आई है, तीन Auto Ancillary companies पर कोटक की नजर है। कौन से हैं ये shares, क्या है इन पर बाजार की व्यू, आइए जानते हैं एक बार कुशल की तरफ से। कुशल बताइए क्या चल रहा है यहाँ पर?
बिल्कुल, तो काफ़ी इंटरेस्टिंग रिपोर्ट आती हुई दिख रही है। आज हम देख ही रहे हैं कि तो काफ़ी सारे Auto Ancillary स्पेस बस भी कर रहे हैं, बट यहाँ पर जो तीन Auto Ancillary कंपनियां जहाँ पर kotak Institutional इक्विटीज ने मजबूत ग्रोथ की उम्मीद लगाई है वो है UnoMinda, CIEAutomotive और साथ ही VarrocEngineering। इनफैक्ट यहाँ पर जो तीनों कंपनियों की रेटिंग थी, जो पहले सेल की रेटिंग थी, अब उसको अपग्रेड कर कर इन्होंने खरीदारी की रेटिंग कर दी है, यानी कि ऐड की रेटिंग ही देते हुए दिख रहे हैं। और टारगेट्स भी रिवाइज कर दिए हैं, 625 से UnoMinda पर 660 रुपए के टारगेट्स दे रहे हैं, CIEAutomotive पर साढ़े चार सौ से चार सौ पैंसठ और VarrocEngineering पर भी 460 से बढ़ाकर 500 रुपए के टारगेट्स इन्होंने दिए हैं। अब क्या है कारण? यहाँ पर सबसे पहला कारण तो इनकी तरफ से यह है कि जो प्रीमियमाइजेशन हो रहा है खासकर टू व्हीलर स्पेस में, वो काफ़ी बढ़िया है और ईवी शिफ्ट के चलते यहाँ पर इन कंपनियों को बड़े ग्रोथ के आगे चलकर अपॉर्चुनिटीज मिल सकती है। यही नहीं, घरेलू टू व्हीलर बाजार में जिस तरह से मांग में स्थिरता बनी हुई है वो एक बड़ा पॉजिटिव है तमाम Auto Ancillary कंपनियों के लिए। और अनुमान है कि जो टू व्हीलर इंडस्ट्री की वॉल्यूम्स है एफ वाई ट्वेंटी सिक्स तक आ, सालाना आधार पर 8 से 9% की दर से बढ़ सकती है। यही नहीं, हाल ही में जिस तरह से जो स्टॉक में करेक्शंस आए हैं उसके बाद स्टॉक में तेजी की उम्मीद वापस से लौटती हुई दिख रही है Kotak Institutional इक्विटीज को। UnoMinda के लिए ये मानकर चल रहे हैं कि ये इंडस्ट्री को आउट परफॉर्म कर सकता है। रीजन बीइंग सभी सेगमेंट मार्केट लीडरशिप और साथ ही जो कंपनी का मजबूत एग्जीक्यूशन का ट्रैक रिकॉर्ड है वो इनके लिए काफी मजबूत है। साथ ही एक बड़ा कैपेक्स भी ये करते हुए नजर आ रहे हैं। नॉर्थ अमेरिका में आई जो ऑफ हाईवे सेगमेंट है वहां पर भी जो लगातार रिकवरी आ रही है उस वजह से CIEAutomotive इनको काफी अच्छा लग रहा है। और अंत में VarrocEngineering, जहां पर बजाज ऑटो के साथ ईवी कंपोनेंट कारोबार को लेकर जिस तरह का रैंप अप हो सकता है वो एक बड़ा ट्रिगर इनके लिए भी बन सकता है। तो अलग-अलग कंपनियों के अलग-अलग रीजंस जो हैं Kotak Institutional इक्विटीज ने साइट किए हैं। और अगर आप एफ वाई ट्वेंटी फाइव के हिसाब से अर्निंग्स मल्टीपल पर देखें तो UnoMinda करीबन साढ़े छत्तीस पर, CIEAutomotive और VarrocEngineering ऑलमोस्ट 18 से 19 के मल्टीपल पर ट्रेड करते हुए नजर आ रहे हैं। तो बड़े ट्रिगर्स हैं आगे आने वाले समय में Auto Ancillary के लिए, ऐसा Kotak Institutional इक्विटीज मानकर चल रहे हैं।
UnoMinda, CIEAutomotive और VarrocEngineering, ये तीन स्टॉक है जो पसंद आते हैं। जैसे UnoMinda थोड़ा सा महंगा, बट CIE और वैरोक ठीक ठाक है।
करेक्ट।
अविनाश जी हैं क्या? जरा एक बार अविनाश जी हो तो।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
अविनाश जी जरा Auto Ancillary स्टॉक्स पर ये कोटक की जो बड़ी इंटरेस्टिंग रिपोर्ट आई है, आपकी राय दें पूरे सेक्टर पर सर।
नहीं बिल्कुल, आ, मैं भी मानता हूँ कि देखिए UnoMinda डेफिनेटली काफी प्रॉमिसिंग लग रहा है और ओवरऑल ऑटो स्पेस में जिस प्रकार का ट्रैक्शन दिख रहा है, अभी जो गवर्नमेंट ने इलेक्ट्रिक व्हीकल की पॉलिसी भी अनाउंस की है, मुझे लग रहा है कि आने वाले साल में ऑटो एक ऐसा सेक्टर रहेगा जहां पे आपको कंटिन्यूड अच्छा वॉल्यूम ग्रोथ देखने को मिलेगा।
और कहीं ना कहीं देखिए बहुत सारे नए प्रोडक्ट्स और नए मॉडल्स लॉन्च होते हैं तो ऑब्वियसली इसका मल्टीप्लायर इंपैक्ट आपको ऑटो कंपोनेंट्स पे दिखने को मिलेगा। तो UnoMinda तो इलेक्ट्रिक व्हीकल स्पेस में भी काफी प्रोमिनेंट है, आईसी इंजन्स के भी you know गाड़ियों और कस्टमर्स को भी सर्विस करती है। तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि इनके पास प्रोडक्ट कैटेगरी भी काफी अच्छी है। तो definitely I think auto components में सुंदरम फास्टनर्स है, भारत फॉर्ज है, ये जो बड़े प्लेयर्स हैं इनको भी काफी फायदा होना चाहिए। तो ऑटो कंपोनेंट्स पे हम पॉजिटिव है। मुझे लग रहा है कि ऐसे वॉलेटाइल और थोड़े से वीक मार्केट में आपको ऐसे सेक्टर्स पे फोकस करना चाहिए जो इलेक्शंस के बाद पॉसिबली और भी थोड़ा रीरेट हो और अगला साल अर्निंग्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इनके लिए अच्छा हो।
ओके, तो ये है आपके लिए UnoMinda ज़्यादा पसंद आता हुआ अविनाश जी को। आइए।